hrannds क्या आपके गाड़ी मेंира आईल हो रहा है या तो तो पिर आपके गाड़ीमें एंजन गर्भान अगर उठा के देखे तो आईल व इक आपको अगर देखा वाहिदा हा में बनाए संब बनाया ना क्योंकि और जितने भी मेर गाड़ी में जो प्रॉब्लम्स होता है ने अब वोल्स्वाइगन पोलो का तो उसमें कॉमेंट्स है कि अपने गाड़ी में आई लीकेज वगर बहुत हो रहा वलकर तो हर गाड़ी में जो जो प्राब्लम्स होता मैं आपके साथ शेर करूंगा आई लीकेज का बहुत अभी फिलोखत आपका आई लीकेज का बहुत ज्यादा यह अपने को कंप्लेंट्स देखने को मिल रहा तो बहुत ज्यादा कंप्लेंट रहने सेकस्टम मेड़्स हो रहा है तो फिर परेशान है अपने मेकानिक किदर बीदिखाय करें तो भी क्या है आई लीकेज का प्राबलम सॉल्ब क्या है कुछ ऐसे points आपको ले लेका हैं मैं better अपना तो मेरे friends आपको मैं बताओंगा कि किस वजी से जो problem आयने वाला हैं अपने गाडी में जो भी problem मैं आपके साथ अभी शेयर करूंगा और आपको मैं बताओंगा कि पूरा complete video जो आई डिए के चारी अपने को प्रॉब्लम होने वाला है तो चलता हो मैं आपन सामन के तरह बताऊंगा मैं कि आप डेख सकते हैं यहां पर महीं कुछ सामन मैं लिया हूं यहां पर जैसे कि देख सकते हैं कि इधर आपके साथ में शेयर करूंगा थोड़ा स्क्रीन थोड़ा इसका बड़ा कर लिए तो जैसे कि देख सकते हैं अभी कुछ पार्ट्स बगरा मैंने मेरे साथ में आपको रखा है तो मैं आपको बता हूंगा इसमें कि क्या क्या प्राब्लम अपने को फेस करने को मिल सक के उसमें तो परस्टा पाल अपको मैं भी मैं हिचे आगा तो आपको पताने में थोड़े आसानी होंगी जो पांट किसवजे से है क्या है तो ज्यान तर आपको मैं एक फॉड़ बताता हूं फश्टा उत बार क्या होता अपने गाडियाओं को गाड़ी जहां जाता है गड गाड़ों में गिरता है गाड़ी या तो फ्रेंड आप देख सकते हैं यह संप है जो हर गाडी को compulsory रहता है और हर गाड़ी के नीचे जो अपना इल स्टोर रहता है यह इसी में रहता है यह ज़ए है आईल क्या है इसमें श्टोर रहता अपना तो ज्यादा तर अभी मैं जैसे के आपको बता सकता हूं इसमें गाड़ी आफरे जब पूरा आईल का जो श्टोर होने का जगे है यही है वह हर घाड़ी में यही है असी रहता थोड़े गाड़ियों में अलिमीनियुम का है यहां से आपको लीकेज होने का चांस है तो नेक्स्ट और एक बात आपको बताना चाहूंगा यह भूदबर क्या होता है संबोल्ट है संबोल्ट क्या है हर 10,000 km के बाद या सर्विस के टैम पर ओपन करते फिटिंग करते इसके अंदर एक वाचर रहता जो लबबर वाचर रह देख रहे है आप यह जो अपना complete facing है जो संब का अपना बहुत बार क्या होता है कि गाड़ी heat होने के वज़ी से या जो अपने को paste लगता है solution जिसे बोलते है या तो एनबबॉण बोलते है एनबबॉण क्या है heating के वज़ी से जो उसका thickness है उसका जो brand है उसका जो grade है उसका आइनबॉण बहुत बार तो क्या है यहां कि यहां से आपको oil leakage leakage देखने को मिल सकता है तो अभी देज जैसे के देख सकते है संप में अपने विया तो संप डैमेज रहा तो आपको लिकेज हो सकता है या तो फिर आपका संप का जो packing है एनबॉण जिसे कहते है वो भी आपक खराब हो गया तो आपको oil leakage के देखने को मिल सकता है और एक बात क्या है आइल का संप फिटिंग होता हर गाड़ी को सेम यह bolts जैसे के देख सकते हर गाड़ी को किसी गाड़ी को 10 bolts आते है किसी गाड़ी को 15 bolts किसी गाड़ी को 18 bolts 16 bolts हर गाड़ी का अलग-अलग diffraction है हर लूज रहा या तो यह bolt tend भी रहा अगर बोल लूज रहा या तो slip रहा तो भी आपको यह complaint देखने को मिल सकता है तो अपना जो मैं आपको बता है अभी यह sum के लिए अभी next procedure क्या है आपको next क्या चक करना है वो भी बताऊंगा next क्या है अपना जैसे क्या देख सकते हैं यह oil filter और यहां से भी आपको आई लीकेश देखने को मिल सकता है और एक बार क्या है आपको बता दूंगा मैं यह आइल फिल्टर जो अपना है और फिल्टर का फेसिंग का जो अपना जैसे कि देख सकते हैं यहां पर लबबर वाचर है यह लबबर वाचर गाड़ी हीट होने के बाद हीट से अपना लबबर वाचर वीक होने का चांस है उस वज़े से यह वहां से भी अपने को यह लीकेज होने का चांस हो सकता है और एक जब कर जबिने गाड़ी का एक हट जिस का हिए टाम रहता आउचे का भी हट चिस का तो जद अतर कंडिशन में यह हीट होने के बाद क्या है फिल्टर का जो पुजिशन जितना टेंड करें आपने अगर, fingerprint, बोलते हैं, इसको fingerprint करते है, नॉर्माल फिल्टर या आयल फिल्टर को, ब्तन के हमार लूजी से हो बद बागया है, वास पावजूद भी आपको, il leakage होने का चांस हो सकता है, या तो DIMAG हमें आपको के यह मेटल का फिल्टर है तो next अपन और एंधां प्रोजिशन गाशीृशन के रहता है यह और और प्राप्लम रीख trip का यहीं किऊल देख सकते हैं आफ है अभिन घुकल्अ पॉल्च कोलियर बॉडियर बॉड़ी में कहीं कहीं जगों यहान हो सकता बटाम पहले तहों अपना यह ईल फिल्टर काप है उपर कि अंदर एक ऊइल फिल्टर आता एक औरिंग का प्राब्लम रह या औरिंग सही नहीं फिट हुआ या तो औरिंग बहुत इस्पैंड हो गया लब Yapर का ओरिंग रएता इसमें जो मिक्स होने का जो फिटिंग जो अपना जो भी है देख सकते हैं इसके अंदर कुछ डिफरेंट डिफरेंट वोल से अगर यह होल्स में अगर आप कुछ प्राब्लम आ गया तो आपको क्या प्राब्लम आसकता है तो टो जैसके मैं बताना बोलना का मतलग यह है है हुने क्ना और हमें पर यहां पर ऑफेस होता है आपने लबड जो आप देख सकते हैं पूरा लेल हो गया अबेझा लेबल हो गया तो यह लेजकिट वगश्च अपको के यृच करना पड़ सकता है तो एक बता दूंगा यह यह लेख सकते हैं डाइμिंग कोवर के लेवल हो गया भी बौडी के लेवल हो गया तो यह गेसकीट वगेरा जलने से यह गेक करना पड़ सकता है तो नेक्सट डप आपको चलते हैं यह आपको रिख Lawrence यह देख सकते हैं आप टाइमिंग कवर पैकिंग तो यह बोद गाड़ियों को आप जैसे के देख सकते हैं टाइमिंग कवर पैकिंग रहता तो कुछ पैकिंग वगेरा रहते हैं टाइमिंग कवर के भी पैकिंग रहता या तो टाइमिंग कवर का पैकिंग रहता संप का पैक तो फ्रेंट्स वीडियो में जो मैं आपको बता रहा हूं जितना भी आपको मैं शेर कर रहा हूं पूरे डिकेज रिलेटिक बता रहा तो आपको अगर मेकैनिक जिन पार्ट के बारे में आपको बोल रहा है, आपको कुछ एक knowledge मिल जाएंगा, कुछ idea मिल जाएंगा, कि किस part के बारे में बोल रहा है, किस part को replace करने के वाले बारे में बोल रहे है वो आपको, तो आपको कुछ idea मिल जाएंगा, एक knowledge मिल जाएंगा यह वीडियो से तो वीडियो आखरी तक देखिए फ्रेंड्स और वीडियो अच्छी देखितो फ्रेंड्स लाइक भी करें शेर भी करें सब्सक्राइब मैं चैनल तो अभी नेक्स्ट आपको मैं बता होंगा यह एक एक हैडड़ गैस्किट में भी आपको प्रॉब्लम सा सकता यह यह बॉल्ट टार्ग के वज़िस्ट डालके बॉल्ट करते है इसका तो एक जिसका जिसका ब्लॉक्स वगएरा जूभी होल्स वगेरा शोब है यह यह बहुत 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 होने से गाड़ी का लूज मगर इस वज़े से नहीं होते हैं कि बोल्ट खुलने का चांस है मगर यह जो नया जब आप दालेंगे आपको बता होंगा आपी मैं मैं जब आप नया दालेंगा इसका ठीकनेस जो साइस रहेंगा इसका इसका जो साइज रहेंगा थोड़ा आपको पहले अलग दिखेंगा अगर आप बाद में खोलने के बाद देखेंगे तो थोड़ा अलग रहेंगा इसका गैसिट क्योंकि हैड और बोर के बीच में फिटिंग होता है फुल टार्क डाल के टैंट होता है हर गाड़ी का टार्क अलग अलग रहता है तो इस गैस किट जाने के वज़े से भी आपको ओईल लीकेश फेस करना पड़ सकता है तो फ्रेंट्स नेक्स्ट है अपना टाइमिंग कवर जैसे कि आम यहां देख सकते हैं यह शिफ्ट का टाइमिंग कवर है बताने के लिए आम हैं बहुत गाड़ी यह शिफ्ट वगएरा पेट्रोल हो या डिजल गाड़ी हो सब में टाइमिंग कवर दे रहा है क्योंकि पहले होता था टाइमिंग बल्ट वगएरा प्लास्टिक कवर वगएरा देता था ऐल पंप सपरेड देता था अभी जितना भी लेटस्ट मॉडल गाड़ी आने वाला पूराँको को टाइमिंग कवर के अंदर ही आइल दे दे रहा है और रहे पेट्रोल हो यां डिजल हो फीटिंग होने वालान उसको आइनबाण के लिच वह उगक्त अगर्वार हो गया या तो यह अफिल को फिटिंग होने वाला जैसे कि अभी यहां देख सेकते हैं इसका आइल पॉम्प यहां पर फिट यह फिटेड है अइल जैसे कि देख सकते हैं टाइमिंग कवर के अंदर ही आइल पंप है तो मेरा जैसे कि आपको मैं जित्ते भी कंप्रेंट्स वगरा बताया तो और थूड़े बहुत ऐसे चीजा ह में और माइनर उपर से सकते हैं और एक बाद बुड़ गाड़ों में क्या है और यह बताना चाहँडा आपको बोट बार क्या होता है कि आई टैङ iint कवर जू पैकिंग रहता पैकिंग भी आपको क्या होने वारा है अपने स्पार प्लग में या तो इंजक्टर में वतरना शुरू होता है इस वजी से भी प्रॉब्लम आ सकता है अपने गाड़ी में प्रॉब्लम है तो आपको कुछ मालुमात होने के लिए कुछ एक्स्प्लेंड करने के लिए जितना में कुछ नौलेज है आपके साथ शेयर करा हूँ तो मेरा जो भी मेरा वीडियो बनाने का मकसद था आई लिकेज के रिलेटिव था तो वीडियो अगर अच्छी दिखे तो फ्रेंड्स वीडियो आखरी तक देखिए और लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब मैं चनल थैंक्स ब्रो अलाहाफिस अब देख सकते हैं अभी जो मैं आपको पार्ट बता आया तो यह ऑई लिकेज के जो ज्यादादर ट्रबूल्स आ सकते आपको यहां से यह जो मैं बताया अभी इससे भी ज्यादा कुछ में पॉइंट्स है जो आपके साथ मैं शेयर करोंगा अब आपके साथ मैं तो अभी इसके बाद जो next step है आपको चक्क करने का जो procedure है यह से के आप देख सकते हैं अपना जो gauge जो रहता अपना जो और गेज वगरा रहता वह और निकाल के बैग कंपरेशर वगरा कुछ है कै वह भी चक्क करना का गार है गर अपना इंज인데 और कशन केक्ख सकता है तो लिए सकता है तो इसलिए आपको साथ जितना नॉलिच आपके साथ फुरा शेर करा है जितना विए मैं एक बात बताना चाहूंगा कि आपको यह भी जो वीडियो बना रहा है जिता भी टैम लगता एडिटिंग के लिए आपके ही लिए है जो भी आप वहां लाश्ट तक वीडियो देखिए लाजमी अगर आपके कुछ अगर आप बेनेफिट है आपको गाड़ी के लिए मैं जो कुछ भी एक्स्प्लेंट करा आपका को अगर आपको यह वीडियो से कुछ फैदा हुआ तो वीडियो में प्लीज कॉमेंट करें के और लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब मैं चैनल तो मेरा बताने का मकसद यह ही तो डिश्टिक निकाल के अपना बैक कंप्रेशर अगरा भी आरा नहीं आरा है बच्छक कर लेना है उसके बाद जो सगेंट स्टेप है अपना टर्बो जो टर्बो का जो कोर रहता टर्बो का जो आईल लीकेज होने का चांस हो सकता है वहां से भी अगर टर्बो ऑईलिकेज करा तो अपने सैलेंसर में ब्लैक धुआ भूआ है और यह क्या है अपने कुष नीचे ट्रॉप्स पूरा निचे के पास अपन देखते है पूरा पूर आपको बीसे हो सबक्राइल अच्छी हो सकता है तो वीडियो अगर अच्छी दिखी फैन्स वीडियो Marshall udah इक इसको हो गया पूई Bushing ऐना आपको वीडियो से कुछ अपने को बेनेफिट हो गया कुछ वीडियो देखने से कुछ अपने को सहीं दिखा हैं तो friends please like करना मत बोलिए वीडियो आखरी तक देखना friends अगर वीडियो अच्छी दिखे तो अपने दोस्तों के साथ अपने relation के साथ भी share कर दिजिए तो वीडियो अच्छी दिखे तो friends like करें शेयर करें सबस्क्राइब मैं चैनल इबियन नार हैदरबाद में कैने ठैंक्स लावित खुदाफिस